क्या रूस और भारत के बीच बड़ी तयारियां चल रही थी और रूस ने भारत को एक ऐसा सम्मरीन ओफर किया है जो चाइना को टेंसन दे सकता है जानेंगे ऐसा क्यों है भारत की एक बड़ी ही कमजोर कड़ी है और उस कमजोर कड़ी को रूस ने दूर कर दिया है अलाकि च दुसरी तरफ चाइना के रॉकेट के 300 टुकडे हो गए। आसमान में आखिरकार ऐसा क्या हुआ है। जियोपॉलिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS News Network के इस एपिसोड में जानने को मिलेगा बहुत कुछ आईए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। रूस और भारत लंबे समय से डिफेंस पार्टनर हैं। आपको बता दू। रूस ने इस वक्त जो काम किया है वो बिलकुल भी चाइना को अच्छा नहीं लगेगा। भारत काफी लंबे समय से सब्मरीन के पीछे पड़ा हुआ है कि कितनी जल्दी उसे सब्मरीन हासिल हमने आपको पहले भी बताया है कि चाइना का अगर हिस्सा देखेंगे न तो अगर भारत और चाइना में कभी युद्ध होता है तो चाइना के पास बहुत सारे ओप्सन है भारत को नुकसान पहुँचाने के लेकिन भारत के पास बहुत कम ओप्सन है जिसमें कि भारत यहां पर ना तो कोई खास अदेसरी है ना वुद गह हैं नहीं कुछ ऐसा है जिसको बरॉबाद करने से भारत को बहुत जाड़ा हो जाए हो मिव्यक्राइब को यहां मिसाईलें दाओभि दःगा Quebec को भारत को फायदा नहीं को छाइन हो जाए है लेकिन अगर चाइना चाहे तो इसी इलाके का इस्तेमाल करके भारत के उपर बड़ा नुकसान पहुचा सकता है क्योंकि भारत की सगन आबादी यहां पे रहती है और इस इलाके से अगर भारत पर हमला करता है तो भारत को काफी सारा नुकसान होगा भारत के लिए एक रन्नीती बहुत जरूरी थी कि भारत काट ढूंडे और अगर चाइना को नुक्सान पहुचाना है तो फिर रन्नीती के हिसाब से भारत को चाहिए कि भारत चुपके चुपके पानी के अंदर चाइना के इस हिस्से तक पहुच जाए और यहां से मिसाइलें बरसनी सुरू हो क्योंकि यह जो इलाका है यही वो इलाका है जहां 94 परतीसत आबादी के साथ चाइना का सारा धन और सारे उद्धोग छिपे हुए है इस इलाके पर हमला करना जरूरी है इस इलाके पर हमला करने के लिए क्या चाहिए? इस इलागे पर हमला करने के लिए चाहिए जो सम्मरीद यहा तक पहुँचे और उस पर लगे हुए वो मिसाइल जो सच मुष से चाइना को नुकसान पहुचाए और ऐसा कौन कर सकता है? ऐसा है ब्रमोज के नाम से चाइना वैसे ही हडकता है भारत ने फिलिपिन्स को जब से ब्रमोज दिया है तब से इस पूरे एरिया में ब्रमोज की धूम मची है अब इसी क्रम में रूस ने एक ऐसा काम कर दिया है जो चाइना को पसंद नहीं आएगा रूस की रूबिन सेंट्रल डिजाइन ब्यूरो इन्होंने आर्मी 2024 परदर्शनी में अमूर 950 पंडुबी की पेसकस करी है अब ये पंडुबी क्या है ये पंडुबी बेहत खास है और ऐसा लगता है जैसे इसको बनाया ही गया है भारत के लिए क्यों क्योंकि ये एक वर्टिकल लॉंच ट्यूब से लैस है जो ब्रमोस मिसाइल को लॉंच कर सकती है यानि ये पानी के अंदर से आसमान की तरफ ब्रमोस मिसाइल लॉंच करने में सक्षम है ये पहली बार है कि इस एडवांस गैर परमानू पंडुबी को जनता के सामने रखा जाएगा समंदर के भीतर युद्ध का भविस्य कैसा होगा ये एक जलक है पंडुबी की ब्रमोस को वर्टिकल तरीके से लॉंच करने की चमता भारती नौसेना के लिए बेहत महत पुर् प्रजेक्ट है प्रजेक्ट 75 आई जिसके तहत भारत को भारत को रूस ने आमूर 1650 पंडुबी पेसकस करी थी लेकिन आमूर 950 एक एडवांस है पानी में काफी लंबे समय तक छिपा रह सकता है और इस पंडुबी के पास एडवांस इस टिल्ट छमताएं भी है यानि जिससे दुस्मन को इसका पता नहीं चलता है यह पंडुबी AIP टेक्नोजी से लेस है भारतिय नौसेना इस वक्त साथ किलो क्लास की पंडुबी का संचालन करती है जिसे सिंदु घोस के नाम से जाना जाता है पर अब भारत को ये रूश ने ओफर किया है कि भारत चाहे तो इससे खरीद सकता है आमोर 950 सतह पर आने पर 950 टन और पानी में डूबने पर 1300 टन का वजन विस्थापीत करता है ये पंडुबी 56.8 मीटर लंबी है पानी में डूबने पर 20 नौट यानि की लगबग 37 किलो मीटर परती घंटे की स्पीड से चल सकती है AIP सिस्टम के कारण 350 नौटिकल मील तक चल सकती है ये पंडुबी आकार में छोटी है फिर भी इसकी ताकत काफी बड़ी है ऐसा लगता है जैसे रूश ने इसे खास तोर से भारत के लिए तयार किया है इसमें ब्रमोस मिसाइल के लिए 10 साइलों है इसमें 544 mm टॉर्पीड YouTube भी है इसके अलावा माइन्स भी है भी अब भारत इसको खरीडता है या नहीं खरीडता है इसकी ओफिसीयल अभी तक कोई जानकारी नहीं आई है जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ-स्टार लिंक को कौन नहीं जानता है हाला कि जिस तरीके से स्टारलिंग ने नाम कमाया है उसे देखकर चाइना को टेंसन होनी शुरू हो गई है स्टारलिंग मतलब की सेटेलाइट से इंटरनेट सेवा बिना वाधा बिना किसी रुकावट के आराम से हाई स्पीड किसी भी इलाके में ये एलन मस्क की कमपनी प्रोभाइट करती है देत इंटरनेट से यूकरेन के लोग जूड़ पाए चाइना ने इस चीज को बहुत अच्छे से समझा हाला कि चाइना ने ये कहा कि हमारे पास एक ऐसा लेजर वीपन है जिस वीपन से हम स्टारलिंग की सेटलाइट को तबाह कर सकते हैं पर चाइना के मन में कहीं न कहीं था कि इकास हमारे पास भी कुछ ऐसा हो हम भी कुछ ऐसा बनाएं और इसके लिए चाइना काफी लंबे समय से तैयारी कर रहा था और इस बीच उसने अपनी तैयारी का एक चरन पूरा किया और इसके तहट चीन ने अपना एक रोकेट स्पेस में भेजा है लेकिन आपको बता फिलाल उसके तीन सो टुकडे हो गए हैं और ये अब एक स्पेस जंक बन चुका है स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं आप जिस तस्वीर में दिखाया जा रहा है कि किस तरीके से तीन सो टुकडे तूट कर अंतरिच में बिखर गए हैं चाइना का लॉंग 6A रोकेट तूट कर बिखर गया है और अब पिर्त्री की लो और्बिट में तीन सो से अधिक टुकडे में घूम रहा है जिस तरीके से लॉंग मार्च 6A रोकेट को सेटलाइट के साथ उत्री चीन के सांगसी परांत में ताइवान सेटलाइट लॉंच सेंटर से लॉंच किया गया था चाइना इसे अपनी एक बड़ी उपलबदी मान रहा था लेकिन यूएस स्पेस कॉम ने एक पोश्ट जारी किया और कहा कि ये टूट कर इसका उपरी हिस्सा बिखर चुका है और करीब 300 से अधिक मलबे यहाँ पर मौजूद हो गये हैं हलाकि मलबे इधर उधर बिखर रह नहीं है लेकिन ये चीजें बड़ी फेल की तरफी सारा कर रही है कि चाइना का एक बड़ा प्लान बुरी तरीके से फेल हुआ है वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरू बताएं जल मिलते हैं अगली वीडियो में नई खबर के